हलो नमस्कार मैं हूँ अन्स आप देख रहें इंगली स्वीधन्स आज हम आपका एक टॉपिक करेंगे टैंस ये एक ऐसा टॉपिक है जो आपको 6 से 12 तक की क्लास में आपको मिल जाएगा ग्रामर के सिलेबस में और ये आपके कॉलेज के सिलेबस में भी होता है प्लस आप जितनी भी कम्पेटिशन्स की एक्जाम देते हैं टैंस एक ऐसा टॉपिक है इंगलीस का इंगलीस ग्रामर का जो आपको सिलेबस में अविश्य ही मिलेगा तो आज हम इसको एक सामाने सब परिचे के साथ इस्टार्ट करते हैं आपनी वीडियो को तो देखिए आपको दो चीज़ों से संब्सके है तो आपको दो चीज़ जरूर याद रखनी है एक को counselors work और दूसरा आपको टाइं leby वर्कुर्ट ताइम में दो ऐसी चीज़時間 जो टैंस शो करता है टैंस क्या सो करता है work और टाइंस को शो करता है ओके टैंस को आप कैसे define करोगे अपसे कि tense होता है जो work को और time को show करता है tense basically है क्या tense है जो आप काम कर रहे हो वो क्या है और कब होता है time आप क्या काम करते हो और कब करते हो यह है tense आप क्या काम करते हो और कब करते हो यह है tense work को represent कर रहे हो और time को represent कर रहे है यह है आपका tense Tense कितने बरकार के होता है There are three types of Tense हमेशा से अपन जानते है Present Tense होता है Past Tense होता है Future Tense होता है ठीक है और इनका एक Dividation और होता है जो सब में same है Simple Continuous Perfect और Perfect Continuous Simple को अपन Affirmative भी बोलते है और Continuous को अपन Progressive Tense भी बोलते हैं ठीक है तो अपन देखते हैं पढ़ते हैं First Tense ही अपना क्या होता है Present Simple Tense Present Continuous Tense Present Perfect Tense Present Perfect Continuous Tense और ऐसे ही Past में होता है Past Simple Continuous Perfect और फिर्फेक्ट Continuous और ऐसे ही Future में होता है तो ये एक सामाने सा परीचाएवी Tense क्या है Tense जान रखना Work को और Time को Represent करता है आपका Tense आप अपसे Define करोगे Tense को किसे कौन सा काम कब हो रहा है और कैसे हो रहा है कब हुआ Work आपका क्या काम किया और कब किया Time आपने Present में क्यों काम किया आपने Past में काम किया और आपने Future में काम किया तो यह आपका TENS, basically TENS यही है, ठीक है, यह तो एक सामवाने सा परिचा है, अपन देखते हैं, present TENS, present TENS को अपन simple TENS से स्टार्ट करते हैं, हमेशा से अपनी स्कूल में भी, अपने कॉलेजेज में भी TENS किसे स्टार्ट होता है, present, simple TENS से स्टार्ट होता है, तो अपन है, अपन examples करेंगे, examples करेंगे, आपके board के exam के दिरिश्टी कोन से भी करेंगे, और जो mainly question आपका examiner करता है, आपके paper में, उस परकार के भी अपन questions करेंगे, ओके, तो TENS आपका ही अपन clear करते हैं, आज अपने topic में, तो present TENS, present TENS, present TENS अपना वर्तमान, वर्तमान, वर्तमान पास्ट, बूतकाल जो बीच गया, चली कई पास्ट में बाते, ठीक है, और future जो आने वाला है, जो आगे आएगा ना, वो future, यह अपना generally अपन यह पढ़ चुके हैं, बेसिकली यह चीज़ें अपन हर class में भी पढ़ी है, और हर standard में पढ़ी है अपने यह चीज, फिर भी सामने सा परिचे, वीडियो अपना पूरा टेंस का topic स्टार्ट करने से पहले थोड़ा से जरूरी है, तो present tense वरत्मान काल, जो वरत्मान में चल रहा है, जो अभी चल रहा है, ठीक है, पास्टेंस जो बीच गया, जो हो चुका है, और future tense जो आने वाला है, ओके, तो simple में तो मैं अपन कॉरेंडियों से आपने देखेंगे कि का काम चल रहे हैं, चल रहे हैं, लगाता हो चल रहे हैं, चल रहे हैं, चाहे पास्ट म Parece प्रजेंट में हो ठीक है तो अपने टैंस का स्टार्ट करता है प्रजेंट सिंपल टैंस यह फर्स्ट टैंस है अपना प्रजेंट सिंपल टैंस तो मैं आपको बताता हूं अपन देखते हैं प्रजेंट सिंपल टैंस तो ये है अपना present simple tense ये अपना पहला tense तो कुछ बाते ध्यान रखने होगे क्या है हिंदी वाक्यों के अंत में ता है ती है ते है अपनी यही पढ़ते आए हैं इसी तरीके से पढ़ेंगे हिंदी वाक्यों के अंत में ता है ती है ते है आदी आते हो तो कौन सा टैंस है present simple टैंस है वै पढ़ता है वै खाना खाती है ठीक है तो ता है ती है ते है वै खेलते है they play है न वै खाना खाती है see eats food ओके ता है वै पढ़ता है वै पढ़ता है ही तो हिंदी वाक्यों के अंत में ता है ती है ते हैं एक बार सामाने तरीके से ध्यान रखें आप जब भी sentence को पढ़ेंगे तो उसका जब हिंदी करेंगे तो आप first of all देखेंगे तो आप हिंदी करोगे तो आपको लग रहा है कि वाकिये में S या इस लगा हुआ है फर्स फर्म के जैसे बववचन है प्लूरल नंबर है तो उसके आगे वर्ब की फर्स फर्म है तो आप थोड़ा सा समझोगे तो आपको समझ आएगा कि वही यह टेंस कौन सा आप उसकी हिंदी करोगे तो आपको दिमाग में आएगा प्रजेंट सिंपल टेंस है रठना नहीं है रठोगे बिल्कुल नहीं आएगा ग्रामर रठने से नहीं आएगी जितने एक्सेसाइज सॉल करोगे उतनी ग्रामर आएगी तो सिंपल सेंटेंस में हेल्पिंग वर्ब नहीं होती है जो प्रजेंट सिंपल है ना इसमें हेल्पिंग वर्ब नहीं होती है सिंपल में सिं sentence और interrogative sentence होते है ना, उनमें helping verb होती है, और helping verb कौन सी होती है, उनमें होती है, do या does, तो आपको क्या रागा, आपन simple sentence बनाएंगे, उनमें helping वर्ग नहीं आती है, मगर आपका negative sentence आपका interrogative negative तो अगर नकरात्म को interrogative person वाचक वाचक वाग क्या आते हों अगर तो कौन सा आपकी कौन सी helping verb पर दो do या does है ओके तीसरा plural numbers कौन से होते हैं I, V, U, they ये आपके plural numbers हैं इनके साथ verb की first form सबसे main चीज द्यान रखना आपका sentence समझ जाते हो, आप structure समझ जाते हो, आप tense समझ जाते हो कि present simple tense है मगर आप S, C, S लगा दे तो ये चीज द्यान रखनी है अगर शुरुआत में I, V लगावा हो, I लगावा हो, U लगावा हो, they लगेवे हो तो आपको verb की first form लगानी है I, V, U, they आपको समझ जा गया कि present simple है, मेरे को S, C, S आता है present simple में मगर अगर आपने इन वाक्यों को, इन वाक्यों का sentence है और आपने S, C, S लगा दिया तो आपका गलत हो जाएगा तो इसलिए आपको क्या देखना है, I, V, U, they ये plural numbers होते हैं इनके साथ verb की first form आनी है, S, C, S नहीं लगेगा और singular numbers होते हैं, जो he, she, it इनके साथ आप verb की first form के साथ S, C, S लगाना है लगा सकते हैं, ओके तो आपको main चीज़े देखो बहुत important चीज़े है कई बार बच्चे समझ जाते हैं कि sentence कौन सा है present simple tense है, उसकी हिंदी समझ जाते हैं उस tense का structure समझ जाते हैं, उसकी adverb समझ जाते हैं मगर ये जो चीज़े है, I, V, U, they इस चीज़े को नहीं समझते हैं और I, V, U, they के साथ S, C, I, S लगा देखे हैं, मगर verb की ये देख ले न, I, V, U, they आ गया, तो verb की first form जो आपके question में है वो की वो ही लिखनी है और singular numbers है, जो he, she, it ये एक वचन होते हैं, इनके साथ आपको S, C, I, S लगाना है तो अब इनकी structure, pattern होता है न, तो simple sentence मैंने बता है simple sentence में आपको क्या है पहले तो subject आना है S, C, I, S लगा सकते हैं आप और object, object क्या होता है जो बच गया न, आगे का verb के आगे का जो भी part होता है, वो object होता है ओके, तो negative, अब negative sentence में क्या है negative sentence में मैंने आपको बता है help you up आई, इसमें help you up नहीं थी ना do or does negative और interrogative में होगी तो क्या आगे subject के बाद help you up आगी तो subject आएगा पहले तो negative में फिर help you up आपकी do or does आएगी आपका फिर not आजाएगा क्योंकि नकरात्म कहें तो not वह काम नहीं करता है तो नहीं आ रहा है नकरात्म को आव आ रहा है तो not आएगा तीसरे इस्तान पर और फिर वर्ब की first form आनी है मैंने बताया आपको do does आ गया तो वर्ब की first form ही लगानी है एस याइस मत ठोक देना और object जो बचा हुआ है और interrogative में does तो helping पहले आ जाती है question करते हैं क्या से what से question होता है तो helping और पहले जाती है इसमें फिर आपका subject आता है आपकी वर्ब की first form आती है फिर आपका object आता है ओके तो यह चीज़ जहान रखने है आपको कि simple sentence में आप s याइस लगा सकते हो singular number के साथ singular number के साथ आप s याइस लगा सकते हो ivu दे के साथ आप वर्ब की first form ही लगाएंगे ओके और negative sentence है तो negative मैंने आपको क्या बता है simple sentence देखो simple sentence में helping verb नहीं होती है do address नहीं है ठीक है मगर negative और interrogative में helping verb होती है और वह कौन सी होती है do address तो यह आगई वर्ब की स्थान पर do address आगई फिर not आगई क्योंकि negative sentence है तो not है प्रस वर्ब की first form फर फिर object ओके और interrogative में अपन question कर लेते हैं तो question पहले से होता है क्या हाता है क्या से पूछता है question आपका what या फिर आपका do या does wh words use होते हैं ओके तो helping verb होती है पहले आ जाती है interrogative में और subject फिर वर्ब की first form आपको यह दियान रखना है simple sentence मैं आपको वर्ब की first form लगानी है मगर singular number के साथ okay negative or interrogative में नहीं लगेगी अपन कुछ वाक्य हैं यह इनका करते हैं मैं अपना part याद करता हूँ हाना I learned my lesson अब मैंने learn के साथ क्यों नहीं लगाया इसलिए नहीं लगाया plural numbers के साथ I आ रहा है तो I के साथ web की first form आनी है plural number के साथ IBU दे के साथ आप web की first form लगाएंगे सुरेश एक मदूरगी गाता है सुरेश एक मदूरगीत गाता है सुरेश sings a sweet song अब मैंने सुरेश के आगे सिंग लगा दिया ऐस याई सिंग फॉर्म है तो ऐस याई याई मैंने लगा दिया क्यों लगाया ही शी इट एक वचन करता सुरेश एक ही बंदा है ठीक है तो सुरेश sings a song क्या वह है अब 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 अना तो इसी में अपन नेगिटिव भी ले लेते हैं इन्हीं दोनों में वह अपना पार्ट याद करता है हाना करता हूँ सोरी मैं अपना पार्ट याद करता हूँ तो अब मैं अपना पार्ट याद नहीं करता हूँ I do not learn my lesson तो do not आ जाएगा और learn my lesson आ जाएगा मैं अपना पार्ट याद करता हूँ तो आपको क्या आएगा I learn my lesson और अगर नहीं करता हूँ तो I do not learn my lesson नी negative में हो जाएगा सुरेश एक मदूर की गाता है तो अगर सुरेश sings a sweet song मगर सुरेश एक मदूर की नहीं गाता है सुरेश does not एक वच्छा नहीं है तो does not sing a sweet song तो यह अपने negative भी हो गया और simple भी हो गया अब अपन इंट्रोगेट्यू में देखते है क्या वह एक पुस्तक पढ़ता है does he read a book क्या वह एक पुस्तक पढ़ता है does क्या वह एक वच्छा नहीं तो अपने does लगाया एक वच्छा नहीं तो अपने does लगाया does he read a book पुस्तक पढ़ता है अब अगला सेंटेंग क्या तुम्हारी मा तुम्हारे से प्रेम करती है ओके अब देखो इसमें क्या है देज योवर मदर लव यू डेज योवर मदर एक वचन ही है तुम्हारी एक से बात हो रही है तुम्हारी तो क्या तुम्हारी माता तुम्हारी माता तुमसे प्रेम करती है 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 क्या वह कुस्तक पढ़ता है अगर नहीं करता हूं तो I do not learn my lesson, ठीक है, सुरेश एक मद्रूपी गाता है, तो सुरेश sings a sweet song, और अकर सुरेश नहीं गाता है, तो सुरेश does not sings a sweet song, तो यह अपने चार sentence, अब कुछ नियमों की बात करते हैं, present tense के कुछ नियम है, simple के, कि वहाँ पर अपने को S.A.S. लगाना है, तो अपन कुछ नियम की बात करते हैं, तो देखिए कुछ अपने नियम है, और यह जो मैंने लिखे हैं, यह sentence, आपकी exam में इसी तरीके से sentence, पूछे जाते हैं, और इसी तरीके से brickit में आपको verb दी जाती है, और आपको blanks में fill करना होता है, तो देखें, आदेतन कारिय के लिए, habitual works होते हैं न, जो अपने, उनमें present simple tense लगता है, देखिए का, my brother like, यह क्या है, verb है, like, verb है, ठीक है, tea and biscuits in the morning, my brother like tea and biscuits in the morning, अभी उसका brother का regular आदेतन कारिय है कि उसको सुबह के साथ चाय चाहिए और biscuit चाहिए, आदेतन कारिय है, क्या है, कि उसको सुबह के लिए tea चाहिए और biscuit चाहिए साथ, यह उसका क्या है, आदेतन है, वो रोज खाता है, चाय के साथ सुबह, early in the morning, तो क्या है उसका आदेतन क रहे है यह ब्रादर के एक वचना एक वचना तो अपन क्या लगा देंगे लाइक यह आपका सेंटेंस करेक्ट हो चुका है माइ ब्रदर लाइक्स ओके लाइक देर की तो अपने लाइक्स लिखा क्यों एक वचन है और सिंपल सेंटेंस है प्रेजेंट ठीक है टी एंड विस्किट्स इन दर मॉर्णिंग आदेतन का लिए उसका रेगुलर उसका है विच्वल वर्क है ओके दूसरा आई यह वापिस व प्लॉक लॉक था हो इए रेगुलर कितने बचे होताँ उठता उं सिंप्स ओफ क्लॉक को उठता हूं ठीक है अब क्या है आई मैंने क्या कहा था आई आई है प्लूरल के साथ आपको एस या इस नहीं लगाना आई गेट्स अपनी होगा आई गेट आप के साथ लब की फर् six of clock आदेथन का रहे हैं इसलिए आपको आई गैट आइक है ना इसलिए फर्ट फॉर्म में लगा नहीं गैट की गैट आई गैट आप at six of clock ओके अब तीसरा है आई अब वर्ट देदी ब्रिकिट में रीड एक बुक रेगुलर लिग मैं एक बुक रोज पढ़ता हूं यह भी क्या है उसका आदितन है विच्वल वर्क है उसका तो रेगुलर है उसका यह काम तो क्या है रीड से यह रीड फॉर्म है तो अब आपको ही रीड एक बुक रेगुलर ली ठीक है सिंगुलर हो गया था अपने फॉर्म भी चेंज गर दी एस यह लगा दिया अपने क्योंकि हना क्योंकि यह एक वचन था अब आई था जो वह एक वचन नहीं था अपने पड़ा है आई वी यू दे इनके साथ इसित्या आद्यतन कार्यों के साथ अपने को सि प्रजेंट सिम्पल्टएंज का यूज करना है दूसरा है साश्वश्ट्य अपक्या है подS chemin वेस्ट पश्चिम में डूपता है यह साश्वश्ट्या अप इसको दुटला नहीं सकता आप इसमें परिवर्तन नहीं कर सकते इसलिए एसास वह सकते है कहां जो सूरज होता है वो पूरों में उखता है और पस्ची में धल जाता है तो सेट तो संसेट्स एक होचा नहीं तो सेट्स अपने एस याइस लगा दिया है इंदा वैस्ट ओके दमून get its light from the sun अब जो चंद्रमा है चांद है वो अपनी light किस से लेता है from the sun से ये भी शासव सत्य है आप इसको जुटला नहीं सकते है इसलिए gets एक वचा नहीं दोनों सन भी था मून भी था ठीक है तो ये शासव सत्य है जो universal truth होते हैं उनमें भी अपने को कौन सा tense apply करना है present simple tense apply कर revolves around the sun ये भी शासव सत्य है universal truth है क्या है कि जो earth है अपनी जो प्रिथ्वी है वो किस के चार ओर चक्कर लगाती है sun के चार ओर चकर लगाती है universal truth है शासव सत्य है तो revolves okay the earth revolves around the sun जो प्रिथ्वी है ये शूरे के चार ओर चक्कर लगाती है two and two make form देदी four दो और दो क्या मिलाते हैं चार अब एक वचन नहीं है दो द्यान लखो दो पहले ही दो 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 ठीक है तो अपन क्या रिखेंगे makes बहुअचन था तो अपने लिखा न makes okay two and two sorry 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 make make ही आएगा क्या क्या क्योंकि बहुअचन है तो make ही आएगा अपने इनमें present simple में अपना जो two and two बहुअचन करता है plural है तो make for s is ने makes for अपने लगातार तीन s is के देख लिए तो ये भी थोड़ो सा repeat हो गया समझ आता हूँ two and two make four दो और दो क्या बनाते है चार बनाते है अब rain rain fall from the clouds ये भी सासवर सत्य है क्या है कि जो बारिश होती है वो कहां से आती है क्लाउड से आती है तो rain falls ये अपने इस लगाएंगे इसमें ये two and two make four दो और दो क्या बनाते है चार rain falls from the clouds बारिश होती है वो कहां से आती है clouds से आती है तो अपन एक बार फिर से सासवर सत्य है universal truth क्या है the sun set in the west पस्षी में छिपता है तो सासवर सत्य है इसको नकारा नहीं जा सकता है the moon gets its light from the sun ठीक है जो चंद्रमा होता है वो अपना परकास कहां से लाता है सूरज की रोशनी से लाता है the earth revolves around the sun अपनी परच्वी यह वो किसके चारो और चक्र लगाते है sun के two and two make make four दो और दो क्या बनाते है चार यह तो यह अपना plural था दो और दो truth यह अपना habitual वर्क हो गया आदितनकार यह शास हो सत्य क्या हो गए यूनिवर्सल टूथ हो गए और विज्ञानिक तथ्य होते है scientific truth water boil form देदी of hundred celsius यह scientific truth है scientific तथ्य है क्या है कि जो water होता है पानी होता हो कितने celsius में गरम हो जाता है boil हो जाता है 100 celsius में गरम हो जाता है तो boils एक बचाना है boils ओके बॉइल्स दा हुमन बोडी कंटेन टू रना 206 बॉन्स दा हुमन बोडी अपनी जो मानवी यह शरीर है कंटेन्स 206 बॉन्स अपनी जो मानव बोडी है human बोडी है वो कितनी अध्या है अपनी शरीर में 206 है यह भी क्या है वेज्ञानिक तथ्य है scientific truth है इसलिए कंटेन्स अपन S या इस लगाएंगे ओके मेगनेट अट्रेक्ट आईरन अपन देखते है चुम्बक होती है न जो वो किस से अट्रेक्ट होती है किस से अकर्षित होती है आईरन से यह भी एक scientific truth है इसलिए भी अपन अट्रेक्ट ठीक है अट्रेक्ट तो यह अपने कुछ रूल इसमें एक चीज और कुछ एचियासिक चीज़ें होती है उनके साथ भी अपने present simple tense का यूद्ध यूज करते हैं जैसे कि यूद्ध हो गया यूद्ध हो गया तो कोई भी यूद्ध था ना जैसे अल्दी गाटी का यूद्ध किस ने जीता तो वो एचियासिक बातों से पहले भी आप किसका यूज करेंगे present simple tense का यूज करेंगे और सबसे बड़ा जुगाड इस tense को सीखने का सबसे बड़ा tonic सबसे बड़ी चीज इसको समझ लिया ये चीज तो rules है ये चीज आप समझ गए आप क्यो इस simple tense की पहचान ताहती है तेह से तो समझ जाओगे थोड़ा सा मगर ये बहुत अच्छी tense में दी जाती है उनसे आप पता लगा सकते हैं कि ये tense कौन सा है तो ये present simple tense की addrops है तो मेरे माने यह आपको रट लेनी है याद कर लेनी है अच्छी तरीके से sentence में अगर always आए usually आए, normally आए, often आए, generally आए, hardly आए, seldom, occasionally, frequently, daily, regularly, suddenly, every year या every Monday या every week, every के साथ Monday या every के साथ week या every के साथ year okay, on Sunday या on Monday या on, on के साथ Monday या Tuesday, okay, once a week या once a year, once a week या once a year, okay, sometimes or never यह कुछ adverbs है आपकी यह बहुत important है आपका जो examiner होता है वो generally यही adverbs use कर लेता है अगर यह नहीं करता तो यह use कर लेता है कि कुछ rules होते हैं present simple के उनको समझ कर आप present simple tense fill करते हैं blanks में तो adverbs है always, usually, normally, often, generally, hardly, seldom, occasionally, frequently, daily, regularly, suddenly, every year या every Monday या every week on Sunday, on Monday, on Tuesday, okay, once a week या once a year या sometimes या never यह चीज़ मेरी माने आपको full focus रखना है adverbs पर कि present simple tense में कौन सी adverbs हाती है यह बहुत जरूरी है यह याद कर लोगे आपके present simple tense आपको 80% है और 20% हो है यह चीज़ बहुत जरूरी है adverb वली तो इसी के साथ हम present simple tense को finish करते हैं इसका अगला tense कौन सा इसका अगला tense है present continuous tense जो चलता है तो present simple tense अपनने इस वीडियो में इस lecture में complete करा है आपको समझना है नहीं समझाया हो तो आपको वीडियो वापिस ना मुझे 100% शौर हूँ कि आपको यह पढ़ाया हुआ अराम से समझ आएगा एकदम easy language में मैंने आपको present simple tense इस वीडियो लेक्टर में मैंने cover करा है फिर भी अगर आपको थोड़ा कुछ doubt हो तो description में मेरे link है आप वहाँ पर मुझे directly message कर सकते हैं और मैं शौर आपका reply ज़रूर करूँगा हम next video में मिलेंगे आपके इसके present tense के next chapter में ओके आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो आप subscribe करें share करें like करें thank you झालो